नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। हमारे अति पूजनीय गुरु भंते जी को हम प्रथम नमस्कार करते हैं। श्रद्धांत उपासक हो, हमारे शास्ता तथागत सम्यक संबुद्ध ने चार असंख्येय एक लाख कल्प काल तक पारमिताओं को पूरा किया है। इतना प्रदीर्घ काल उन्होंने पारमिता पूरी करते हुए गुजारा है और इसी पारमिता के पुण्य बल के आधार पर उन्होंने बोधिमंड वज्रासन पर विराजमान होकर सम्मा संबोधि ज्ञान प्राप्त किया और अरहत्व ज्ञान प्राप्त किया। इस प्रकार भगवान बुद्ध ने स्वयं विमुक्त होकर स्वयं सम्मा संबोधि ज्ञान प्राप्त कर औरों को यानी दूसरों को, सभी देवता मनुष्यों को इस संसार दुखों से मुक्त होने के लिए धर्म की देशना दी है। भगवान ने अपने भीतर के सारे उपक्लेशों को, क्लेशों को समूलता से नष्ट कर दूसरों को, देवता मनुष्यों को अपने चित्त के सारे क्लेशों को नष्ट करने के लिए उपदेश दिया है। भगवान बुद्ध ने इस भव चक्र में जो बार बार मिलने वाला जन्म है, बूढ़ापा है, मृत्यु है, इस भव चक्र से स्वयं मुक्त हुए हैं और दूसरों को भी इस भव चक्र से मुक्त होने के लिए धर्म की देशना दी है। और इस संसार का एकमात्र ऐसा एक व्यक्ति होता है जो इस प्रकार की देशना दे सकते हैं, दूसरा कोई नहीं हो सकता। चाहे ब्रह्मलोक के ब्रह्मा क्यों न हो, उनके लिए भी मुक्ति का मार्ग तथागत सम्यक संबुद्ध ही बताते हैं। तथागत सम्यक संबुद्ध जब लोक में नहीं होते तब उन ब्रह्माओं के भीतर भी इस प्रकार की दृष्टि उत्पन्न होती है कि हम अजर है, अमर है, हमने अमृत पा लिया है, हमें बूढ़ापा नहीं है, मृत्यु नहीं है। उनका इस प्रकार कहना स्वाभाविक भी होता है क्योंकि उनकी उम्र इतनी लंबी होती है कि उन उनको उसका उनका अंत नहीं दिखाई देता। एक कल्प काल में जो अंतराल होता है उसी को देखना भी बहुत दुष्कर होता है। तो ऐसे दो कल्प या ऐसे चार पाँच दस पाँच सौ छः सौ कल्प तो कहना कहना ही क्या है। तो इसलिए भी उनके भीतर इस प्रकार का विचार आता है। तो, तो इसीलिए भी हमारे भारत के अनेक लोग कहते हैं कि वे लोग अजर है, अमर है आदि आदि रूप से वे मुक्त है।
लेकिन जब तथागत सम्यक संबुद्ध सिंहनाद करते हुए जब धर्म की देशना करते हैं कि ये सभी लोग अनित्य है, हेतु से उत्पन्न हुए हैं और हेतु नष्ट होने के बाद वे नष्ट हो जाते हैं, तो ये सुनने के बाद सभी देवता, सभी ब्रह्मा कंपित हो जाते हैं, जो दीर्घायु देवता है, ब्रह्मा है। और कामावचर देवताओं की तो कहना ही क्या है, वे छह प्रकार के लोग होते हैं, लेकिन वे तो सामान्य तौर पर भगवान की वाणी सहज रूप से समझ लेते हैं। लेकिन जो इस प्रकार के दीर्घायु रहने वाले देवता भी, ब्रह्मा भी जब इस प्रकार की बुद्धवाणी सुनते हैं तो कंपित होते हैं और स-, ज-, समझते हैं कि अरे हम तो आज तक स्वयं को विमुक्त समझते थे, लेकिन हम तो इस संसार भवचक्र में पर गिरने वाले ही हैं। और इस तरह से ज्ञान कर भगवान के पास आकर धर्म श्रवण कर मुक्ति का लाभ करते हैं। तो इसलिए भी भगवान बुद्ध जो धर्म देते हैं वो ऐसे ही सिर्फ बोलने के लिए नहीं देते हैं, उन्होंने स्वयं विमुक्ति का साक्षात्कार किया है और दूसरों को विमुक्ति के लिए धर्म की देशना दी है। तो ऐसा ही विमुक्तिदायिनी जो श्री सद्धर्म है वो हम श्रवण कर रहे हैं। पिछले धर्म देशना में हमने आप लोगों को ज्ञानवत्थु सूत्र यानी ज्ञानवत्थु सूत्र जो पटिच्च समुत्पाद के आधार पर है उसके बारे में हमने थोड़ा परिचय देखा है। और आज हम उसी सूत्र का जो शेष बचा हुआ भाग है उसी को आगे देख, देखने वाले हैं। समझना है कि भगवान बुद्ध की वाणी निर्हा-, निर्वाण की ओर ले जाने वाली है, निर्वाण की, निर्वाण का साक्षात्कार कराने वाली है। बाहरी मिथ्या मतवादों के आधार पर हम नहीं कह सकते हैं कि अरे ये, ये हम हमारे शास्त्रों में तो इस प्रकार है, ये कैसे होगा, ऐसा तो नहीं होगा आदि। ये उनका विषय है, ठीक है। तो समझना चाहिए कि ये बुद्ध की वाणी है जो संसार दुखों से मुक्त हुए हैं, उन विमुक्त तथागत की वाणी है जो विमुक्ति के लिए उपयोगी है। तो इस प्रकार श्रद्धा रखते हुए आ, इस धर्म को समझने के लिए प्रयास करना चाहिए। तो हमने इस ज्ञानवत्थु सूत्र में हमने जो चौवालीस प्रकार का जो ज्ञान है वो हम देख रहे थे, उसमें से हमने दो कड़ियों का ज्ञान हमने देखा है, जैसे कि जरा मरण को हमने समझा है, जरा मरण के समुदय को यानी कि उसके उत्पत्ति होने के कारण को समझा है, उसके निरुद्ध होने के स्वभाव को देखा है या उसके निरोध को देखा है, जरा मरण के निरोध की ओर ले जाने वाले मार्ग प्रतिपदा के बारे में देखा है। उसके बारे में हमने पूरी जानकारी देखी है और जन्म के बारे में देखा है, जन्म का समुदय, जन्म का निरोध और जन्म निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा के बारे में हमने जानकारी देखी है। और हमने देखा है कि इस तरह से जो धर्म का ज्ञान है और जो अन्वय ज्ञान है, जो कि भूतकाल और भविष्यकाल के जो श्रमण ब्राह्मण है, यहाँ श्रमण ब्राह्मण का अर्थ होता है जाति से श्रमण ब्राह्मण नहीं, धर्म से। जैसे कि सम्यक संबुद्ध तथा उनके श्रावकों को कहा जाता है कि श्रमण ब्राह्मण। तो भूतकाल और भविष्यकाल के जो भी तथागत सम्यक संबुद्ध हुए या उनके श्रावक हुए, उन्होंने जो धर्म का ज्ञान प्राप्त किया है वो इसी क्रम से यही ज्ञान उन्होंने अवबोध किया है, इसी धर्म का ज्ञान का अनुगमन किया हुआ है। तो इस प्रकार धर्म ज्ञान और अन्वय ज्ञान का जो व्यक्ति अवबोध कर लेता है, समझ लेता है, तो वह व्यक्ति किस प्रकार से इस धर्म में आने वाला बनता है, एक दिट्ठि संपन्न बनता है, दर्शन संपन्न बनता है और इस सद्धर्म में आया हुआ प्रविष्ट हुआ व्यक्ति कहलाता है। और इस धर्म को सही सत्य रूप में एक ज्ञान के दृष्टि से देखने वाला बनता है। और जो निर्वाण की ओर ले जाने वाली जो व्यक्ति है, उसका ज्ञान है, उस ज्ञान से वो व्यक्ति युक्त बनता है। उसी प्रकार निर्वाण की ओर ले जाने वाली विद्या से युक्त बनता है और वह अमृत द्वार तक आया हुआ व्यक्ति कहलाता है। तो इस तरह से हमने पहले की कड़ियों के बारे में देखा है। आज हम अगले कुछ जिस सूत्र का अगला भाग देखेंगे। भगवान आगे उस सूत्र में कहते हैं, भव को बताते हैं, भव के समुदय को बताते हैं, भव के निरोध को बताते हैं और भव के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा को बताते हैं। क्या होता है भव? भव का इस प्रकार परिज्ञान करना चाहिए कि भव तीन प्रकार का होता है, यानी तीन प्रकार के भव होते हैं। जैसे कि आ, काम भव, रूप भव और अरूप भव। इसकी व्याख्या हमने जो इससे पहले के प्रवचन में की है, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। तो ये तीन भाव होते हैं। तो ये सभी तीन भाव अपने कर्मानुरूप बनते हैं और ये भाव इसीलिए होते हैं कि उसका हेतु है, बिना हेतु से उत्पन्न नहीं है। तो क्या है उसका समुदय? भगवान कहते हैं उपादान समुद उपादान का समुदय होने से, उपादान के हेतु प्रत्यय से भव उत्पन्न होता है, भव होता है। अगर उपादान नहीं है तो भव नहीं होता है, ये उसका निरोध है। और भव के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा है, जो यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है।
तो इस तरह से ये चार सत्य ज्ञान है। फिर भगवान बुद्ध कहते हैं उपादान, उपादान का समुदय यानी उपादान होने का कारण, उपादान का निरोध और उपादान के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा। तो इसे स्पष्ट करते हुए भगवान कहते हैं उपादान चार तरह का होता है। काम उपादान, दिट्ठि यानी दृष्टि उपादान, सील व्रत परामर्श उपादान और आत्मवाद यानी कि किसी मैं मेरा या आत्मा कहने की जो दृष्टि होती है उससे जुड़ी हुई उपादान। उपादान माने बंधन। यहाँ हम इसका बहुत सारा विस्तार नहीं देखने वाले हैं, विस्तार जानने के लिए इससे पहले की देशना श्रवण करना चाहिए। तो ये जो उपादान कहे हैं वे चार प्रकार के हैं। उपादान माने बंधन। तो इस तरह के बंधन होते हैं कि आ, उसके, उसके लिए ये संसार में आने के लिए या भव निर्माण होने के लिए कारण बनते हैं। तो ये उपादान ऐसे ही संस, ऐसे ही नहीं बनता है, उसका भी हेतु है। वो हेतु होने से उत्पन्न होता है, हेतु न होने से उत्पन्न नहीं होता है। इसी अर्थ में वो क्या है, अनित्य है। अगर वो अनायास उत्पन्न होता, किसी के द्वारा उत्पन्न हुआ होता, तब एक अलग बात होती है, उसके बारे में फिर नित्य ध्रुवादि शब्द प्रयोग में ला, प्रयोग कर सकते थे, लेकिन वो हेतु से उत्पन्न हुआ है। इसीलिए भगवान बुद्ध कहते कि वह अनित्य है, उपादान अनित्य है। वो उसका हेतु क्या है, उसका प्रत्यय क्या है? भगवान कहते हैं तन्हा तृष, तृष्णा के समुदय से उपादान होता है। तन्हा पच्चया उपादान। और तृष्णा जब निरुद्ध हो जाती है तो उपादान नहीं रहता। तृष्णा निरुद्ध होते ही उपादान निरुद्ध हो जाता है। ये धर्मता है, ये स्वभाव है। तो ये उसका निरोध है। और इसी उपादान के निरोध की ओर ले जाने वाली जो प्रतिपदा है, यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है। जैसे कि सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाचा, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। ये आर्य अष्टांगिक मार्ग है जो उपादान के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा है। इसको भावित करना होता है। भगवान आगे कहते हैं, तृष्णा के बारे में बताते हैं, तृष्णा के समुदय के बारे में बताते हैं, तृष्णा का निरोध और तृष्णा निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा के बारे में बताते हैं। तो भगवान कहते हैं तृष्णा छह प्रकार की होती है, जैसे कि चक्षु का जो विषय है रूप, रूप से संबंधित तृष्णा उत्पन्न होती है, उसे कहते हैं रूप तृष्णा। कान से जो संबंधित है उसे कहते हैं शब्द तृष्णा। और गंध तृष्णा, रस या रस स्वाद करने के बारे में होती है रस तृष्णा। और स्पर्श, स्पर्श तृष्णा, स्पष्टव्य पदार्थों से उत्पन्न जो स्पर्श होता है तो उससे भी उत्पन्न तृष्णा होती है तो उसे स्पर्श तृष्णा कहते हैं। और मन में जो धर्म जागता है, विचार जागता है, तो उसे धर्म, धम्म तृष्णा कहते हैं। तो ये छह तृष्णाएं होती हैं। ये जो छह तृष्णाएं हैं, ये छह तृष्णाएं भी उत्पन्न ऐसे ही नहीं हुई है, उसका हेतु है। तो भगवान उस, उन तृष्णा का समुदय बताते हैं। वेदना पच्चया तन्ना, वेदना समुदया, वेदना समुदया तन्ना समुदयो, यानी कि वेदना का समुदय होने से, वेदना के प्रत्यय से ही तृष्णा उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार भगवान बुद्ध उसका हेतु बताते हैं, यानी कि वो हेतु से उत्पन्न होती है, अर्थात वो अनित्य है। यानी कि वो वेदना अगर नहीं होती है, वेदना अगर निरुद्ध होती है तो तृष्णा निरुद्ध होगी ही। ये साक्षात करनी बात होती है। मैंने इसे पहले भी बात कही है। दुख, जैसे कि कोई जो समुदय सत्य है उसको प्रहार करना होता है, और जो सत्य है उसको परिज्ञात करना है, और इसको निरोध को साक्षात करना है, और निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा को भावित करना होता है। तो तृष्णा के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा है, यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है। भगवान आगे कहते हैं, वेदना, वेदना का समुदय, वेदना निरोध और वेदना निरोध गामिनी प्रतिपदा। तो भगवान इन चार सत्य ज्ञान के बारे में इस तरह बताते हैं कि वेदना भी छह प्रकार की होती है। जैसे कि ये वेदना माने जो हम महसूस करते हैं, जो हमारे चित्त, चित्त और शरीर के स्तर पर जो हम महसूस करते हैं, सुखद, दुखद या अदुखद, असुखद के तौर पर जो हम महसूस करते हैं, उसी को संवेदना कर, कहते हैं। तो ये संवेदना आ, हमने सिर्फ सोचा है कि इस तरह की हमें संवेदना हो रही है करके, इस तरह की संवेदना उत्पन्न नहीं होती है। संवेदना हेतु से उत्पन्न होती है, और आ, संवेदना उत्पन्न होने के बाद हमें बाहरी शरीर या बाहरी दुनिया की कल्पना नहीं करनी है कि या विचारों की कल्पना नहीं करनी कि जो संवेदना उत्पन्न होती तो हमारे चित्त स्कंद और शरीर स्कंद पर ही उसका आ, मतलब जो उत्पन्न होती है उसका आधार है जानने का। तो इसी को मूल करते हुए, अपने शरीर को ही मूल करते हुए ये जान समझना है कि ये वेदना है, और वो वेदना इस तरह से जानना है कि जो भी सुखद हो, दुखद हो या अदुखद असुखद संवेदना हो, उसी को उसी प्रकार से जानना चाहिए। और ये जान जानकर उसके बदलते हुए स्वभाव को देखते हुए वो अनित्य है करके जानना है। लेकिन उसके बदलता हुआ स्वभाव क्या होता है? जब स्पर्श जब स्पर्श के कारण वेदना उत्पन्न होती है, जो हमारे शरीर के में कुछ हलन चलन होती है या ऐसा कुछ हमें क्रिएट करते हैं, तो इस तरह की वेदना से अनित्य बोध होना वो भी अच्छी बात है कि अनित्य है करके कहना। लेकिन अनित्य इस माने में देखना चाहिए कि ये वेदना जो है वो हेतु से उत्पन्न हुई है। चाहे आ, फिर वो आ, वेदना वेदना का हेतु भी हम आगे देखेंगे। तो ये वेदना क्या है? तो ये छह प्रकार की वेदना है, जैसे कि चक्षु संस्पर्श जन्य वेदना, यानी चक्षु के संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना, कान के संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना, नाक के संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना, जिह्वा से जब रस का स्वाद चखते हैं तो उसके संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना, काया के संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना और मन के संस्पर्श से उत्पन्न होने वाली वेदना। ये छह प्रकार की वेदनाएं होती हैं। तो ये वेदना सुखद भी हो सकती है, दुखद भी हो सकती है, अदुखद असुखद भी हो सकती है। अगर चित्त स्तर पर हम उस उसी वेदना को देखते हैं तो वही वेदना सोमनस्य वेदना होती है, यानी सुखद वेदना, चैतसिक सुखद वेदना को सोमनस्य कहते हैं। दौर्मनस्य वेदना यानी चैतसिक स्तर पर जो हम दुखद वेदना पीड़ा अनुभव करते हैं तो वो दौर्मनस्य वेदना। जो अदुखद असुखद यानी दुखद सुखद भी नहीं है और दुखद भी नहीं है, उपेक्षा युक्त है, तो उस वेदना को उपेक्षा वेदना भी कहते हैं। तो इस तरह की ये वेदनाएं होती है। तो भगवान कहते हैं इस वेदना का समुदय है, यानी कि उसका उत्पन्न होने का कारण है, प्रत्यय है। तो क्या है उसका प्रत्यय? तो भगवान बताते हैं फस्स पच्चया वेदना, स्पर्श होने से ये वेदना होती है। अगर स्पर्श नहीं होता है तो वेदना नहीं होती। फिर हमें वेदना की कल्पना करनी नहीं है कि ये इस प्रकार की वेदना है करके, तो ये ऐसी हो, हो रही है करके। अगर स्पर्श होता है, छह इंद्रियों से जुड़ा हुआ कोई स्पर्श होता है तो वेदना हो, होती ही है। ऐसा कभी नहीं होता। कभी-कभी लगता है कि हमने आंखें बंद की है, रूप नहीं देखता, हम शब्द नहीं सुन रहे, लेकिन अपना मन तो हमेशा कार्य करता है। या शरीर से कोई संपर्क में कुछ स्पष्ट स्पर्श होता है तो किसी न किसी प्रकार का जो स्पर्श होता है तभी वेदना उत्पन्न होती है, अकारण कभी उत्पन्न नहीं होती। और यही कारण जब नहीं होता तो वेदना नहीं होती है, यानी कि निरुद्ध हो जाती है। इसी आधार पर हमें जानना चाहिए कि ये वेदना अनित्य है।
अनित्य है। इस आधार पर इसे कहते हैं विपस्सना प्रज्ञा, विपस्सना ज्ञान। तो ये आ, वेदना के समुदय का निरुद्ध निरोध होने से वो निरुद्ध हो जाते करके देखना है। और इसी वेदना के निरोध की ओर ले जाने वाली जो प्रतिपदा है वह आर्य अष्टांगिक मार्ग है। उसी प्रकार हमें देखना, भगवान बुद्ध कहते हैं स्पर्श को, स्पर्श के समुदय, स्पर्श का निरोध और स्पर्श के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा को बताते हैं। तो क्या होता है स्पर्श? स्पर्श भी छह प्रकार का होता है, जैसे कि चक्षु, चक्षु, रूप और चक्षु से उत्पन्न हुआ विज्ञान, इन तीनों की संगति से स्पर्श होता है। यह हमेशा याद रखना है कि स्पर्श ऐसा ही नहीं होता जैसे कुछ हमें छू लिया, यहाँ मन ले लिया, वहाँ पर स्पर्श हुआ, मतलब वेदना महसूस हुई आगे, इस तरह का स्पर्श नहीं होता है। स्पर्श होने के लिए ये जो छह इंद्रियां हैं वो भी छह स्पर्श बताए हैं, जैसे जैसे चक्षु संस्पर्श, श्रोत संस्पर्श, घ्राण संस्पर्श यानी नाक का संस्पर्श, जिह्वा संस्पर्श, शरीर का संस्पर्श और मन का संस्पर्श। तो ये स्पर्श संस्पर्श जो स्पर्श होता है तो इस तरह का, जैसे कोई एक इंद्रिय है तो जैसे चक्षु है, उसका विषय है रूप देखना, तो ये रूप है। तो इन दोनों के प्रत्यय से उसका विज्ञान उत्पन्न होता है, उसे जानने का जो विज्ञान है वो चक्षु में उत्पन्न होता है। तीनंग संगति फस्स, यानी कि चक्षुंज पटिच रूपे च उपजति चक्षु विज्ञानं तीनंग संगति फस्स। तो ये तीनों ही अंग अनित्य है, जैसे कि चक्षु भी अनित्य है, रूप भी अनित्य है, उससे उत्पन्न होने वाला विज्ञान भी हेतु से उत्पन्न हुआ है, और इन तीनों की संगति से उत्पन्न स्पर्श भी अनित्य है। तो इस तरह के हेतु से उत्पन्न हुआ स्पर्श ये भला नित्य कैसे हो सकता है? वो भी अनित्य है। इस तरह से जानना है। तो इस संस्पर्श को जानना है। तो ये स्पर्श होने का समुदय क्या है, उसका उत्पन्न होने का प्रत्यय क्या है? तब भगवान बताते हैं ये जो षड इंद्रियां हैं, चक्षु, कान, नाक, जिह्वा, काया और मन, ये छह इंद्रियां होने के कारण ही स्पर्श होता है। और ये छह इंद्रियां अगर नहीं होती तो स्पर्श नहीं होता। तो ये उसका निरोध है और उस स्पर्श के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा है, ये आर्य अष्टांगिक मार्ग है। भगवान आगे कहते हैं ये छह इंद्रिया, छह इंद्रिया का समुदय, छह इंद्रिया का निरोध और छह इंद्रिया के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा को बताते हैं। तो ये छह इंद्रिया कौन सी है?
जैसे कि हमने अभी देखा है, जैसे चक्षु, कान, नाक, जिह्वा, शरीर और मन, इसे काया भी बोलते हैं शरीर को। तो ये छह इंद्रियां हैं। ये छह इंद्रियां हेतु से उत्पन्न हुई है, यानी उसका समुदय है, उसके उत्पन्न होने का कारण है। तो क्या है कारण? तो भगवान कहते हैं नाम रूप पच्चया सलायतन, नाम रूप समुदया सलायतन समुदयो। ये नाम रूप होने के कारण ही, नाम रूप के प्रत्यय से ही, हेतु से ही ये छह इंद्रियां उत्पन्न होती है या उसका प्रादुर्भाव होता है। अगर ये नाम रूप नहीं होता है तो ये छह इंद्रियां उत्पन्न नहीं होती। तो ये उसका निरोध है। और इस छह इंद्रियों के निरोध होने की और ले जाने वाली जो प्रतिपदा है वह है आर्य अष्टांगिक मार्ग। ये प्रतिपदा है। भगवान आगे कहते हैं नाम रूप को बताते हैं, नाम रूप का समुदय, नाम रूप का निरोध, नाम रूप के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा। ये चार सत्य ज्ञान भगवान बुद्ध बताते हैं। तो नाम रूप क्या है? जैसे कि हमने विस्तार से इसे पहले की देशना में कहे हैं, बताया है। नाम यानी नाम के स्कंद में पांच अंग होते हैं, जैसे कि वेदना, संज्ञा, चेतना, स्पर्श और मनसिकार, ये नाम कहलाता है। और रूप स्कंद में आते हैं जो चार महाभूत है। चार महाभूत यानी जो पृथ्वी, आप, तेज, वायु, और इससे उत्पन्न जो ये हमारा शरीर है इसी को रूप कहते हैं। ये दोनों मिलाकर ये नाम रूप होता है। तो ये इस तरह से इस नाम रूप को समझना चाहिए। तो ये नाम रूप भी अनायास रूप से उत्पन्न नहीं हुआ है, किसी के द्वारा उत्पन्न नहीं हुआ है। भगवान कहते हैं उसका उत्पन्न होने का हेतु है, और वो हेतु है, भगवान कहते हैं विज्ञान पच्चया नाम रूपं, विज्ञान समुदया नाम रूप समुदयो। तो उसका मूल हेतु है, समुदय है विज्ञान। विज्ञान यानी विज्ञान। विज्ञान होता है इसलिए नाम रूप है, और विज्ञान न होने से ये नाम रूप नहीं होता, इसका वो उसका निरोध है, उसका निरुद्ध होना है। और नाम रूप के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है। फिर भगवान कहते हैं विज्ञान के बारे में बताते हैं, विज्ञान का समुदय, उसका निरोध और विज्ञान के निरोध की ओर ले जाने की प्रतिपदा के बारे में बताते हैं। तो भगवान उसका स्पष्टीकरण करते हुए कहते हैं कि भिक्षु, विज्ञान भी छह प्रकार का होता है।
जैसे कि ये जो चक्षु के हेतु प्रत्यय से उत्पन्न होने वाला विज्ञान है, चक्षु मात्र चक्षु से उत्पन्न नहीं होता, उसके दो प्रत्यय होते हैं। जैसे चक्षु है, उसका ही विषय रूप है, तो उन दोनों की संगति के कारण उसका संपर्क होने के बाद ही उसका विज्ञान उत्पन्न होता है। तो इस तरह से चक्षु विज्ञान, कान का विज्ञान, नाक का विज्ञान, जिह्वा का विज्ञान, शरीर का विज्ञान और मन का विज्ञान, तो ये छह विज्ञान होते हैं। तो ये छह विज्ञान भी हेतु से उत्पन्न होते हैं। उसका समुदाय इस तरह से है कि भगवान बुद्ध कहते हैं ये जो संस्कार है, संस्कार के हेतु प्रत्यय से ही विज्ञान उत्पन्न होता है। अगर संस्कार नहीं होता है तो विज्ञान नहीं होता है। ये आ, विज्ञान का निरोध है और विज्ञान के निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा है, यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है। भगवान आगे कहते हैं ये जो संस्कार है, संस्कार का समुदय, संस्कार का निरोध और संस्कार के निरोध की ओर ले जाने प्रतिपदा है, उसको बताते हुए कहते हैं कि संस्कार तीन तरह के, तीन प्रकार के होते हैं, जैसे कि कायिक संस्कार, वची संस्कार और मनोसंस्कार। ये तीन संस्कार हैं। ये संस्कार भी हेतु से उत्पन्न होते हैं, इसलिए उसका समुदय है, ये अनायास उत्पन्न नहीं हुए हैं। तो वो बताते हुए भगवान कहते हैं कि जो भी संस्कार उत्पन्न हुए हैं वे अविद्या से उत्पन्न हुए हैं, यानी कि अविद्या पच्चया संखारा, अविद्या के हेतु प्रत्यय से संस्कार उत्पन्न हुए। और अविद्या अगर नहीं होती है तो संस्कार भी उत्पन्न नहीं होती। तो ये जो उसका निरुद्ध होना है तो ये उसका निरोध है, अविद्या संस्कार का निरोध होना है। और उस संस्कार के निरोध होने की ओर ले जाने प्रतिपदा है, वो यही आर्य अष्टांगिक मार्ग है। जैसे कि सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाचा, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति और सम्यक समाधि। तो ये इस तरह से जो भगवान बुद्ध ने इस ज्ञानवत्थु सूत्र में चौवालीस प्रकार का ज्ञान बताया है। अभी यहाँ जो आपको आ, किसी किसी शब्द की कुछ व्याख्या अगर समझ में नहीं है, उसका अर्थ समझ में नहीं आया, तो इससे पहले की देशना सुनिए। जैसे कि एक दिया है पटिच्च समुत्पाद की सरल व्याख्या, उसमें दिया है, या उससे जुड़े और भी प्रवचन है वो सुनना चाहिए। भगवान बुद्ध ने इस सूत्र में चौवालीस प्रकार का ज्ञान बताया है, जैसे कि मैंने अभी अभी जिक्र किया है।
आ, जैसे कि ना जरा मरण है, जरा मरण का समुदय, उसका निरोध और निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा। उसी प्रकार ये जन्म है, जन्म का समुदय, जन्म का निरोध और जन्म निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा। इस आकार से चौवालीस प्रकार का ज्ञान है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं जो व्यक्ति इन चौवालीस प्रकार का ज्ञान यथाभूत जानता है और आगे जानता है तो वो धर्म का ज्ञान कहलाता है। इसे कहते हैं धम्मे ज्ञान, धर्म का ज्ञान है। और जब व्यक्ति इस प्रकार से भी और मनसिकार करते हुए, योनिसो मनसिकार करते हुए जान देखता है, भूतकाल में जो भी श्रमण ब्राह्मण हुए हैं, यानी कि भगवान बुद्ध और उनके श्रावक हुए हैं, उन्होंने भी इसी प्रकार पटिच्च समुत्पाद को या उसके सभी इन चार सत्य ज्ञान से उन्होंने जाना है। उन्होंने उसका ही अनुसरण करके विमुक्त ज्ञान प्राप्त किया है। भविष्य काल में जो सम्यक संबुद्ध या उनके श्रावक आएंगे और वे जो इस धर्म का अवबोध करेंगे, वे भी इसी प्रकार के सत्य ज्ञान से ही। तो ये अनुगमन जो ज्ञान है, इसको भी हमें जानना है कि ये ये तीनों कालों में समान रूप से अनुगामी ज्ञान है, अनुगामी करने वाला ज्ञान है। तो इसे कहते हैं अन्वय ज्ञान। इन धर्म ज्ञान और अन्वय ज्ञान से युक्त जो आर्य श्रावक होता है, तो भगवान बुद्ध कहते हैं भिक्षुओं, वह आर्य श्रावक दिट्ठि संपन्नो इति भी, वह दृष्टि संपन्न कहलाता है। दृष्टि संपन्न, क्योंकि भगवान बुद्ध ने ये जो चार, एक कड़ियों में जो चार सत्य बताया है, उस चार सत्य ज्ञान से जो व्यक्ति अवबोध करता है, समझ लेता है, तो उसे समझने के लिए तीन तरीके हैं। जैसे कि जो हम श्रवण करते हैं तो उसे श्रवण करते हुए श्रुतमय ज्ञान से समझना चाहिए। फिर आ, हमारे भीतर जैसे कि साधना के लिए बैठते हैं तो मन में उसी धर्म के अनुसार मनसिकार करते हुए, योनिसो मनसिकार करते हुए, जो हमें बोध मनसिकार करते हुए जानते हैं, समझते हैं कि ये ऐसा है, तो वो होता है चिंतनमय ज्ञान। ये आ, दूसरा ज्ञान है। और जो तीसरा ज्ञान है उसे कहते हैं भावनामय ज्ञान, यानी कि विपश्यना जो ज्ञान होता है वो होता है कि इसी योनिसो मनसिकार के आधार पर जो साक्षात्कार होता है कि ये इस तरह का है, तो ये जो बोध होना है, साक्षात्कार होना है, जैसे कि जो अनित्य है उसे अनित्य के तौर पर हम भली भांति देखते हैं तो विपश्यना ज्ञान होता है। तो इस तरह से जब हम जानते हैं तो हमें ज्ञान का परिपूर्ण, मतलब ज्ञान परिपूर्ण रूप में होता है। तो ठीक है, तो इस तरह से ये चौवालीस प्रकार का ज्ञान होने से वो व्यक्ति दृष्टि संपन्न बनता है और दर्शन संपन्न, वो दर्शन संपन्न, सही मायने में धर्म का दर्शन करने वाला, ज्ञान से दर्शन करने वाला बनता है।
आगतो इमं सद्धम्मं इति भी, वह व्यक्ति इस सद्धर्म में आया हुआ व्यक्ति कहला, चाहे किसी भी कुल जाति में जन्मा क्यों न व्यक्ति हो, वह व्यक्ति इस विमुक्तता यानी श्री सद्धर्म में आया हुआ व्यक्ति कहलाता है। पश्यति इमं सद्धम्मं, और वो भली प्रकार से धर्म को देखने वाला बनता है, धर्म को देखने वाला बनता है। ऐसे ही कोई व्यक्ति धर्म का कोई ऐसा रंग रूप नहीं है, आकार नहीं है कि जिसे व्यक्ति कहते हैं कि हाँ मुझे धर्म का दर्शन हुआ है। धर्म इसी ज्ञान से देखा जाता है, ज्ञान के चक्षु से धर्म का दर्शन होता है। और तो और वो तीन जैसे ज्ञान से, श्रुतमय ज्ञान हो, चिंतनमय ज्ञान हो, भावनामय ज्ञान हो, इसी ज्ञान से तो इस धर्म को देखने वाला बनता है। सेखेन ज्ञानेन समन्नागत, वो सेख ज्ञान से युक्त बनता है। सेख का अर्थ होता है, भगवान के श्रावक दो तरह के होते हैं, एक सेख श्रावक और असेख श्रावक। असेख श्रावक यानी कि जिसने अपना करणीय सब कुछ कर लिया है, अभी उसे कुछ सीखने के लिए कुछ शेष नहीं रहा है, यानी कि वे अरहंत बने हैं, संसार दुखों से मुक्त हुए, तो उन श्रावकों को असेक श्रावक कहते हैं। और जो अरहंत बनने के मार्ग पर आरूढ़ व्यक्ति से लेकर जो अन्य जो साथ पुद्गल है व्यक्ति है, जैसे श्रोतापन्न से लेकर, वे व्यक्ति कहलाते हैं सेख श्रावक, यानी तथागत के आर्य श्रावक। ठीक है, वही व्यक्ति आर्य श्रावक कहलाता है। तो इसी प्रकार के सेख ज्ञान से यानी विमुक्ति के और ले जाने वाली प्रतिपदा है, उस मार्ग पर आरूढ़ होने वाले ज्ञान से युक्त वह व्यक्ति बनता है। अर्थात ही क्या कह सकते हैं हम हम ऐसा कह सकते हैं कि वह व्यक्ति इस प्रकार का चौवालीस प्रकार का ज्ञान जब प्राप्त कर लेता है, समझ लेता है, तो शत प्रतिशत वह व्यक्ति श्रोतापन्न बनता है, श्रोतापन्न बनने के मार्ग पर आरूढ़ बनता है, इसी ज्ञान से वो युक्त बनता है। और आगे कहते हैं शिखाय विद्याय समन्नागतो, यानी शैक्ष विज्ञा जो विद्या है, विद्या है, उससे युक्त बनता है। विद्या अविद्या के प्रहाण होने के बाद विद्या उत्पन्न होती है, और अविद्या होती है जो दुख, दुख समुदय, दुख निरोध, दुख निरोध की ओर ले जाने वाली प्रतिपदा का ज्ञान न होना अविद्या है। जब उसका प्रहाण हो जाता है और उसका ज्ञान होता है यथाभूत, तो विद्या उत्पन्न होती है। तो ये विद्या भी सेख विद्या यानी कि निर्वाण तक ले जाने वाली जो प्रतिपदा है, वहाँ तक ले जाने वाली जो विद्या है, उस ज्ञान से वो युक्त बनता है। ठीक है, और जब वो पूर्णत्व प्राप्त कर लेता है तो वो असेख विद्या विद्या बनती है। और भगवान बुद्ध कहते हैं धम्म सोतंग समापन्नो, वो धर्म के स्रोत में आया हुआ व्यक्ति कहलाता है। अभी उससे वह व्यक्ति कभी भी अधर्म की ओर नहीं लौट सकता है। जैसे कोई जैसे गंगा नदी है जो हिमालय से निकली हो, समुद्र की ओर झुकी है, समुद्र की ओर बहती हुई जा रही है। जो व्यक्ति उस ऐसे प्रवाह में आता है तो वो समुद्र तक ही पहुंच जाता है। जैसे गंगा नदी में कोई छोटा सा भी पानी कोई सम्मिलित होता है तो वो पानी समुद्र तक जाता ही है। तो उसी प्रकार वो धर्म के स्रोत में आया हुआ व्यक्ति बनता है, जो व्यक्ति इस प्रकार के चौवालीस प्रकार का ज्ञान प्राप्त कर लेता है। आर्यो निब्बेधिक पन्यो, वह व्यक्ति आर्य निब्बेधिक प्रज्ञा यानी निर्वेद उत्पन्न कराने वाली प्रज्ञा से युक्त बनता है। अमत द्वारं आहच्च तिष्ठति, वह व्यक्ति निर्वाण यानी विमुक्ति के द्वार द्वार पर आया हुआ, आकर खड़ा हुआ व्यक्ति व्यक्ति बनता है। अभी उसको विमुक्ति का द्वार मिल गया है। जो व्यक्ति इस प्रकार के चौवालीस प्रकार के ज्ञान को समझ लेता है तो उस व्यक्ति को जो विमुक्ति की खोज करता है तो उस खोज करते हुए उस व्यक्ति को सही माने विमुक्ति का द्वार उसे मिल जाता है और उस द्वार पर खड़ा हुआ व्यक्ति कहलाता है, जो व्यक्ति इस प्रकार के ज्ञान को देख लेता है। तो इस अर्थ से भी अपनी मुक्ति का जो द्वार है कोई और खोलने वाला नहीं होता है, हमें ही खोलने वाला खोलना होता है। कोई कहता है कि अरे हम जो सामान्य लोग हैं, हम क्या कैसे खोलेंगे, वो तो खोलने वाला कोई वो बड़ा ईश्वर है, वो है करता करता है, हम तो बेचारे ऐसे हैं वैसे, तो वो अभाग्य है बेचारे। इस प्रकार के मिथ्या दृष्टि में पड़कर बार बार संसार में दौड़ते हैं, उसका कोई अंत नहीं है। लेकिन जो व्यक्ति सत्य ज्ञान को इस तरह से समझ लेता है वो व्यक्ति सही मायने में अपने मुक्ति के द्वार को खोज लेता है और वो व्यक्ति अमत द्वार आहच्य यानी कि उसको उस उसकी धर्म यात्रा में उस अमृत निर्वाण का द्वार उसको मिल जाता है। यह अमृत निर्वाण किस माने में है? वह अमृत निर्वाण यानी कि जहाँ न जन्म है, न बुढ़ापा है, न व्याधि है, न मृत्यु है, वहाँ जहाँ एतंग संतंग एतंग परिणि, जहाँ परम शांति, परम जो प्रणीत अवस्था है, निर्वाण है, तो उसी को कहते हैं अमृत निर्वाण। तो ऐसे जगह पर द्वार पर आया हुआ व्यक्ति कहलाता है। तो उपासकों इसे समझे और अपने आप पर अनुकंपा करने के लिए, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस संसार में मिलने वाले बार बार जो दुख मिलता है, बार बार मिलता है, उस दुख से मैं बाहर आ जाऊँ, इस दुखों से मुक्त हो जाऊँ और हमेशा के लिए मुक्त हो जाऊँ, तो आपको चाहिए जो तथागत सम्यक संबुद्ध ने जो श्री सद्धर्म बताया है, उस श्री सद्धर्म को समझे और अपने जीवन में उतारे और उसका साक्षात्कार कर उस निर्वाण मार्ग पर आरूढ़ बने, इस धर्म के स्रोत में आने वाले बने। बहुत मंगल होगा, बहुत कल्याण होगा। यह सौभाग्य बहुत कल्प कल्पांतर के बाद कभी कभार ही मिलता है, हमेशा नहीं मिलता है। तो ऐसा दुर्लभ मिला हुआ मौका हाथ से न गंवाएं। जितना हो सके, जितना संभव हो सके धर्म को समझने के लिए और उसके अनुसार जीवन जीने के लिए प्रयास करें और अपना मंगल साध ले। बहुत मंगल होगा, बहुत कल्याण होगा। आप सभी लोगों को इस धर्म के रास्ते चलने का सौभाग्य मिले, धर्म को जानने का सौभाग्य मिले और इस संसार दुखों से मुक्त होने का सौभाग्य मिले करके हम आशीर्वाद करते हैं। सुखे निदुखा निरोगा होंतु, निब्बानस्य पच्चय होतु। ये सारा पुण्य आप सभी के निर्वाण प्राप्ति में हेतु प्रत्यय बने करके आशीर्वाद करते हैं। नमो बुद्धाय।